बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my YouTube channel bilal programmer। Friends, आज के इस लेक्चर में हम लोग प्रोग्राम बनाएंगे जिसका, जिसके अंदर हम लोग जो है Factorial को फाइंड आउट करेंगे। सबसे पहले हम लोग ये जान लेंगे कि Factorial क्या होता है। तो Factorial को जानने से पहले अगर आप लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के आइकन को प्रेस करें ताकि आपके पास मेरे आने वाली लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिल सकें। हमारे पास बेसिकली Factorial क्या होता है? Factorial हमारे पास ये होता है कि अगर हम लोगों ने फॉर एग्जांपल मैं 3 इनपुट करता हूँ, अब 3 मैंने लिखा तो 3 से पीछे जितनी भी वैल्यूज़ हैं, 3 से पीछे कितनी वैल्यूज़ हैं हमारे पास, 3 के पीछे हमारे पास है 1 है, 2 है और 3, इंक्लूड 3। ये वैल्यूज़ आपस में क्या हो जाएंगी, ये वैल्यूज़ आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगी, आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगी और इनका आंसर हमारे पास क्या आ जाएगा, इसका आंसर हमारे पास आ जाएगा 6। तो हमारे पास 3 का Factorial क्या बन गया, 6 बन गया। इसी तरह से सेम एज इट अगर मैं इसको कॉपी कर लूँ, उसके बाद अगर कोई मैं अनदर वैल्यू इंटर करूँ, फॉर एग्जांपल मैं 9 इंटर कर देता हूँ, 9 मैंने इंटर किया तो 9 के पीछे और 9 इंक्लूड कितनी वैल्यूज आएंगी इसके अंदर, हमारे पास आएगा 1 2 3 4 5 6 7 8 9 भी इंक्लूड। तो ये वाली सारी की सारी आपस में क्या हो जाएंगी, मल्टीप्लाई हो जाएंगी आपस में। आपस में जब मल्टीप्लिकेशन करेंगी तो इनका, इनके बाद जो इसका आंसर आएगा वो आंसर क्या कहलाएगा, 9 का Factorial. यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं आंसर, आंसर जो आंसर आएगा वो क्या होगा, 9 का Factorial। आई होप सो कि आपको Factorial की समझ आ गई होगी। अब हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले इंट लूंगा मैं, int a is equal to 1 कर दूंगा, इसको while Loop के अंदर मैं यूज़ करूंगा और मैं एक लूंगा, अ, एक ले लेता हूँ वेरिएबल और जिसका नेम मैं रखूँगा बी। बी लिखने के बाद एक मैं लूँगा Factorial नेम का वेरिएबल जिसको मैं फैक्ट कर लेता हूँ, फैक्ट इज इक्वल टू 1 कर दूंगा। अब मैं क्या करूँगा, वाइल की कंडीशन लिखता हूँ मैं। वाइल की कंडीशन लिखने, वाइल की कंडीशन से पहले मैं यहाँ पर लिखूँगा print F enter number to find factorial। तो हम लोग क्या करेंगे, अब यहाँ पर लिखेंगे scan F, scan F percentage D, उसके बाद हम लोग जो है यहाँ पर एंटर करेंगे एड्रेस ऑपरेटर, उसके बाद मैं यहाँ पर लिख दूंगा बी, क्योंकि बी वो वैल्यू होगी जिसका मैं Factorial गेट करूँगा। अब मैं यहाँ पर वाइल की कंडीशन लिखता हूँ, while is equal to, while is equal to a less than and equal to मैं कर दूंगा इसको बी के, क्योंकि जब मैं बी के इक्वल करूँगा ना तभी वो वैल्यू जाएगी ना। लाइक अगर मैं आपको समझा देता हूँ, ये मैं प्रोग्राम लिखूँ, मैं आपको समझा देता हूँ ये चीज़ें। उसके बाद मैं यहाँ पर जस्ट लिखूँगा Factorial, यानी कि fact is equal to fact multiply by a, उसके बाद ए का इंक्रीमेंट, फिर उसके बाद मैं यहाँ पर लिख दूंगा print F, print F, print F लिखने के बाद जो है मैं यहाँ पर प्रिंट एफ लिखने के बाद जो है मैं यहाँ पर लिख दूंगा Factorial Factorial is equal to, और यहाँ पर मैं लिखूँगा परसेंटेज डी, मैं यहाँ पर लिख दूँगा फैक्ट। अब मैंने क्या किया, अब मैं ये लिखूँगा कि enter number to find factorial. मैं अगर यहाँ पर इनपुट में अगर मैं यहाँ पर 5 लिख देता हूँ, 5 लिखूँगा, बी को मेरे पास 5 आ गया। अब कंडीशन कहाँ तक होगी, 5 तक, यानी कि ए जो है कहाँ तक चलेगा, 5 तक चलेगा। तो यानी कि बार बार Loop आइटरेट होगी और बार बार Loop आइटरेट होगी तो ये बार बार मल्टीप्लिकेशन करेगा। यानी कि फर्स्ट टाइम इसके अंदर जो वैल्यू पड़ी होगी वो कौन सी वैल्यू है, वो हमारे पास 1 है। वन वैल्यू, वन वैल्यू जो हमारे पास यहाँ पर पड़ी है और आने वाली वैल्यू हमारे पास 2 होगी, आने वाली वैल्यू हमारे पास 2 होगी। 1 ने 2 के साथ मल्टीप्लाई होना है, उसका आंसर क्या बन जाना है हमारे पास 1, सॉरी 2 बन जाएगा। तो हमारे पास जो तो हमारा का आंसर जो बन जाएगा वो 2 बन जाएगा। फिर उसके बाद क्या होगा कि हमारे पास नई वैल्यू आ जाएगी 3, 3 जब 2 के साथ मल्टीप्लाई होगा तो 6 बन जाएगा, तो इस Factorial के अंदर हमारे पास 6 चला जाएगा। फिर उसके बाद जब हमारे पास 6 हो जाएगा टोटल, 6 के बाद हमारे पास आएगी वैल्यू 4, जब 4 6 के साथ मल्टीप्लाई होगा तो 24 बन जाएगा। फिर 24 के बाद हमारे पास 5 आएगा, जब 5 24 के बाद आएगा तो हमारे पास 5 का Factorial वो आ जाएगा। जब आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे ना आपको बहुत अच्छे से तब इसकी समझ आ जाएगी। अभी भी आई होप सो कि सब कुछ क्लियर हो गया होगा क्योंकि मैंने सारी चीज़ें बता दी हैं इसके अंदर। अब हम लोग इसको एग्जीक्यूट करते हैं और यहाँ पर कोई वैल्यू इंटर करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने 8 इंटर किया तो मेरे पास 40,320 इसका आंसर आ गया Factorial का। अगर मैं इसी तरह से 6 अगर इंटर कर दूं, अगर मैं 6 इसके अंदर इंटर करूं तो मेरे पास जो है इसका 6 का Factorial आ जाएगा। अब सेम एज इट यही चीज़ हो रही है कि अगर मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पर इंटर कर रहा हूँ मैं 5, देन क्या हो रहा है कि ये मेरी कंडीशन कहाँ तक चलेगी, जस्ट 5 बार आइटरेट होगी। और यहाँ, यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर ये हो रहा है कि यहाँ, यहाँ पर 1 2 3 4 उसके बाद 5, ये वैल्यू इस तरह से 5 बार जो है इसको मल्टीप्लाई करना है। ये एक मेथड है, ये एक टेक्निक है जो इस तरह से इसको मल्टीप्लिकेशन करती है। आई होप सो कि आपको Factorial समझ में आ गया होगा। तो अपना ख्याल रखें, तो हमें याद रखें। अल्लाह हाफिज़।